हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जियो फाइनेंस के शेयर पे। फ्रेंड्स, आज आपको गिरावट देखने को मिल रही है। रीजंस क्या हैं, कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, डिटेल से समझेंगे। और भी एक दो ऐसे पॉइंट है जो मैं इस वीडियो में कवर करने वाली हूँ, जिससे कि आपको हेल्प मिलेगी इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए या फिर स्विंग करने के लिए। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। यहाँ पे बात करते हैं कि भाई इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे जो पीई रेशो है अभी भी थोड़ी सी ज़्यादा है, तो भाई अगर मार्केट में गिरावट आपको देखने को मिली ना, इसमें और भी ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिलेगी क्योंकि पीई रेशो ज़्यादा हो रखी है। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ से भाई मार्केट ने ये डेप्थ बनाई थी, आप ये कराउ कह सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था जो कि डबल टॉप आप कह सकते हो, यहाँ से रिजेक्शन अभी दिखा रहा है। अगर ये स्टॉक जो हमारी ट्रेंड लाइन है इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो ये 335 तक ये स्टॉक जाता हुआ नज़र आ सकता है, क्योंकि फिर जो ये जोन है इसी में ये भाई सपोर्ट ले सकता है। अगर इसका ब्रेकडाउन कर दिया तो फिर जितनी ये डेप्थ है ना, इतना ही आपको ये डाउन साइड जाता हुआ नजर आएगा। ये 300 के लेवल को भी तोड़ के नीचे जा सकता है। अगर ये इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो 335 का ब्रेकडाउन कर देता है तो ये 300 से भी नीचे जा सकता है। लेकिन अगर ये हमारी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेके अप साइड का मोमेंट दिखाता है तो फिर ये 374 इसका जो रेजिस्टेंस रहेगा, जो कि पहले भी मैं आपको बता रही हूँ डबल टॉप, क्योंकि यहीं से फिर गिरावट आपको देखने को मिली थी, फिर यहाँ से फिर गिरावट। देखो कभी भी मार्केट में आपको प्रेडिक्शन करना कि कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिल जाएगा, तो कैंडल चार्ट आप पढ़ना सीखिए। जैसे कि यहाँ पे आपने देखा कि भाई हमारी इन्वर्टेड हैमर बन गई, उसके बाद अच्छी खासी गिरावट, फिर उसके बाद आप कैंडल की शेप देखो, मार्केट नीचे तक गई लेकिन फिर बायर अप साइड लेके गई और फिर अप साइड का मूवमेंट आपको देखने को मिला। यहाँ पे फिर से जो ये टॉप बना था, आप एक तरीके से रेजिस्टेंस क्रिएट कह सकते हो, यहाँ पे डबल टॉप भी आप कह सकते हो। यहाँ से ही एक कैंडल देखो आप, ये कौन सी कैंडल बनी, फिर से हैमर बनी, इन्वर्टेड हैमर, उसके बाद फिर करेक्शन आपको देखने को मिली, लेकिन फिर रिकवरी दिखा के अप साइड गई। और यहाँ पे रेजिस्टेंस पे आप देखो, रेजिस्टेंस क्या टॉप में, क्योंकि रेजिस्टेंस तो था नहीं यहाँ पे, यहाँ पे टॉप में फिर ये भाई हैमर टाइप की बनी और नेक्स्ट कैंडल रेड बनी, तो कंफर्मेशन आपको मिली, तो गिरावट आपको देखने को मिली। सेम ऐसे ही ये कैंडल यहाँ पे देखो कौन सी कैंडल बनी, हैमर, लेकिन उसके बाद एक बेरिश कैंडल बनी। बेरिश कैंडल बनी तो जो इस लेवल था इसका हैमर का, उसका ब्रेकडाउन इसने नहीं किया और नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बनी तो अपसाइड का मूवमेंट आपको देखने को मिला। लेकिन यहाँ पे रेजिस्टेंस था, फिर कैंडल किस टाइप की बन रही है आप देखो, बायर अपसाइड तो लेके गए, लेकिन सेलर हावी होने की वजह से फिर नीचे आके इसने क्लोजिंग दी। तो भाई आप समझ सकते थे कि भाई कल एक दो दिन के अंदर अंदर प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है, हल्की फुल्की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है और आपने यहाँ पे देखा। ठीक है, इस तरीके से आप कैंडल चार्ट पढ़ा करें ताकि आपको भी आइडिया हो जाए कि कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। फिलहाल तो मैंने आपको आई थिंक दोनों सपोर्ट और टारगेट बता दिए हैं, फिर भी कोई डाउट रह जाता है स्टॉक के बारे में आपको तो आप comment करके पूछ सकते हो। और मैं आपको बता दूं, इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।